नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सबका अपने चैनल Tech and Target पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की जॉब पोस्ट की गई है PayPal की तरफ से और ये जॉब इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर पोस्ट की गई है PayPal डॉट कॉम। इसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों एक बात और बता दूं, मैंने डिस्क्रिप्शन पर एक प्लेलिस्ट के लिंक दे रखे हैं, jobs for 2020 batch, jobs for 2021 और Internship Opportunities. वहां भी दोस्तों मैंने 2020 बैच और 2021 के लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं। अगर आप में से कोई भी अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब करना चाहता है वहां जाकर आप देख सकते हो, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं। तो दोस्तों चलिए और स्टार्ट करते हैं PayPal इस बार हमारे लिए क्या लाया है। दोस्तों PayPal एक कैंपस चैलेंज रख रहा है इस बार सारे 2021 ग्रेजुएट्स के लिए। अब सबसे पहले बच्चे सोच रहे होंगे सिर्फ ये सीएस के लिए, नहीं दोस्तों ये सीएस के लिए नहीं है। इसमें कोई भी इंजीनियरिंग ग्रेजुएट, अगर आप सिविल के हो, ईसी के हो, मैकेनिकल के हो, आप इस जॉब के लिए दोस्तों अप्लाई कर सकते हो। PayPal के बारे में दोस्तों सब जानते होंगे, अगर आपको इसके बारे में और जानना है तो आप गूगल पर जाकर देख सकते हो ये कंपनी है कैसी। दोस्तों चलिए और देखते हैं इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। पहले मैं बता दूं दोस्तों, if you, you are eligible to register if you are a final year engineering student graduating in 2021 from any stream with CGPA equivalent of 8 and above. दोस्तों आप 2021 में ही ग्रेजुएट होने चाहिए हो। अगर इस साल आप फोर्थ ईयर में आए हो, 2021 में ग्रेजुएट हो रहे हो, तो ये आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। 2021 इसमें अप्लाई नहीं कर सकता। फिर इन लोगों ने दे रखा है सिर्फ CGPA 8 and above. हाँ दोस्तों ये देखकर तो मुझे भी थोड़ा दुख हुआ था क्योंकि बहुत ज्यादा इन लोगों ने Target सेट कर दिया है 8 एंड अबव। तो दोस्तों ये जरूरी नहीं है सिर्फ, सिर्फ आपको इंजीनियरिंग में 8 एंड अबव रखना है। अगर आपका टेंथ और ट्वेल्थ में 8 नहीं है, मतलब 80% नहीं है, तो दिक्कत की कोई बात नहीं है। बट आपका टेंथ और ट्वेल्थ में, अ, मीन्स आपका इंजीनियरिंग में हो, होना चाहिए, बट टेंथ और ट्वेल्थ में कोई भी मैंडेटरी नहीं है। सेकंड दे रखा है, once registered you will receive an email with details on the online assessment based on your performance in the assessment. हाँ दोस्तों, अगर आप एक बार ये फॉर्म भर देते हो तो आपके पास सारे ऑनलाइन असेसमेंट क्या आ जाएंगे। उसका भी मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि आपको कैसे इस जॉब के लिए अप्लाई करना है। उससे पहले हम देखने वाले हैं इनकी इंपॉर्टेंट डेट्स की क्या-क्या डेट्स हैं। दोस्तों रजिस्ट्रेशन क्लोज हो रहे हैं 20 सितंबर को, अभी तो बहुत टाइम है, जल्दी से इस जॉब के लिए अप्लाई कर लीजिए। आपका ऑनलाइन असेसमेंट होने वाला है 26 सितंबर और ये 10 बजे होगा, मे बी 2 घंटे का होगा, क्योंकि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ये भी बताने वाला हूँ कि जो इनके राउंड्स होते हैं वो बेसिकली कैसे होते हैं और उनमें क्या-क्या पूछा जाता है। मेनली पिछले 2-3 सालों से तो इनके 2 घंटे के राउंड हो रहे हैं और उसमें जो पूछा जाता है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और रिजल्ट्स आपके अनाउंस होंगे दोस्तों 1 अक्टूबर को। आप टेस्ट दे दोगे, जिन जिन का क्लियर हो जाएगा उनके पास मेल आ जाएगा और interview will be scheduled on October में ही होंगे दोस्तों, जितना मैं समझता हूँ 5-6 दिन बाद आपके इंटरव्यू हो जाएंगे स्टार्ट। इंटर्नशिप, इंटर्नशिप होने वाली है दोस्तों आपकी जनवरी एंड जून, मींस 6 महीने की इंटर्नशिप होगी जनवरी से जून तक। यहाँ एक और चीज दे रखी है, if you are selected you will receive an offer for a paid internship and for a full time role.
Full time role at one of a tech center in Chennai, Bangalore, Hyderabad. इनके तीन लोकेशन है, चेन्नई, बैंगलोर, हैदराबाद। इनमें से तीनों में से आपको कोई भी लोकेशन मिल सकता है। दोस्तों इंटरव्यू के बेसिस पे आपको डिसाइड होगा कि आपको उस समय फुल टाइम मिलने वाला है, इंटर्नशिप मिलने वाला है। अगर आपको इंटर्नशिप मिलता है तो भी घबराने की बात नहीं है, क्योंकि आपको इंटर्नशिप अगर आप अच्छा करोगे तो आप फुल टाइम में ऑटोमेटिकली आपको फुल टाइम भी मिल जाएगा। और फुल टाइम आपका स्टार्ट होने वाला है जैसे ही आपका इंटर्नशिप पीरियड खत्म होगा जुलाई 2021 में। अब फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन देखने वाले हैं हम। सबसे पहले, I graduated in 2020 and currently looking for opportunities, can I register? PayPal campus is limited to students who graduated in 2021. दोस्तों इस बार इन लोगों ने लिमिट कर दिया है, सिर्फ 2021 के बैच ही इसमें अप्लाई कर सकता है। If you have already graduate, refer to our job portals. इनके जॉब पोर्टल्स पे और भी JOBS हैं, वो भी आप देख, देख सकते हो। What is the evaluation process? The online assessment will be conducted on HackerRank. दोस्तों मैं फिर बता दूं, मैं एक और नेक्स्ट वीडियो बता, बनाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि इसमें हैकर रैंक में कैसे कैसे जो सेक्शंस है और जो राउंड्स है वो कैसे डिवाइड होंगे। तो मेरी नेक्स्ट वीडियो को भी जरूर देखिएगा, वो भी मैं जल्दी से अपलोड कर दूंगा। और उसी के बेसिस पे you will be invited for rounds of virtuals of interviews. If I am selected, which location will I be joining? You will receive an offer for a role at one of our tech centers in Chennai, Bangalore, Hyderabad. तीनों में से दोस्तों आपको कोई भी लोकेशन मिल सकता है। अब आप देखने वाले हैं पोजीशंस कौन कौन सी है। We have various positions across our front end, back end, mobile and data analytics team. तो दोस्तों ये इस बार एक दो तीन चार चार पोजीशंस दे रहे हैं। दोस्तों जल्दी से जाइए और इसके लिए अप्लाई कीजिए। अगर दोस्तों इसकी सैलरी भी इस बार बहुत ही ज्यादा है, वो भी मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में रिवील करूंगा, तो नेक्स्ट वीडियो को जरूर देखिएगा। अब हम देखने वाले हैं कि आपको इस जॉब के लिए अप्लाई कैसे करना है। आपको इस, ये जो ब्लू बटन है इस पर क्लिक करना है। आप इस वाले इंटरफेस पे दोस्तों आ जाओगे। यहाँ आपको कुछ नहीं है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन भरनी है, फुल नेम भरना है, mobile number, email address, current location. जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप इस वाले इंटरफेस पे आ जाओगे। फिर आपको अपनी यूनिवर्सिटी का नाम, graduation level, pursuing degree, branch, current CGPA equivalent, इसमें तो आपको 8 भरना है, मतलब 8 वाले लिमिट है, इन लोगों ने इस बार लिमिट कर रखा है, मतलब नहीं भर सकते बाकी तो। फिर ईयर ऑफ पासिंग, ये दोस्तों इन लोगों ने 2020 और 2021 तो दे रखा है, बट आपको 2021 ही सेलेक्ट करना है। अगर आप 2020 करते हो तो कुछ फायदा नहीं है दोस्तों, आपका बाद में फॉर्म डिस्क्वालीफाइड हो जाओगे। दोस्तों फिर आपको नेक्स्ट क्लिक करना है। नेक्स्ट में भी ये दो कोई क्वेश्चन पूछेंगे, उसके बाद आपको सबमिट दबाना है। सबमिट के बाद आ जाएगा कि thank you for successfully submitting your form. उसके बाद आपके पास मेल भी आ जाएगा इनकी तरफ से। दोस्तों मैं फिर से बता दूं, मैं एक नेक्स्ट वीडियो बताऊंगा, उसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे कैसे क्वेश्चंस होने वाले हैं इसके और कौन कौन से राउंड होते हैं।
अगर आपको JOBS के लिए ढूंढ रहे हो 2020 या 2021 बैच के हो तो आप मेरे चैनल पर जा सकते हो, वहां मैंने बहुत सारी वीडियोस अपलोड कर रखी हैं डिफरेंट डिफरेंट JOBS और इंटर्नशिप के लिए। तो जल्दी से जाइए दोस्तों और अप्लाई कीजिए, क्योंकि, क्योंकि बहुत सारी JOBS और इंटर्नशिप्स ऐसी हैं जिनकी अभी तक लास्ट डेट नहीं निकली है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।